प्रिय भक्तों, जय श्री राम। आज हम एकादशी व्रत कथा सुनाएंगे। जब आज भादो शुक्ल पक्ष की परिवर्तनी, भादो महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी परिवर्तिनी एकादशी कहलाती है। जय श्री राम। कोई भी एकादशी करने के व्रत कथा करने के पहले हम लोग एकादशी व्रत कथा कहते हैं, फिर उसके बाद मैं शुक्ल पक्ष की परिवर्तिनी एकादशी व्रत कथा आपको सुनाऊंगी। अब पहले आप एकादशी व्रत कथा सुनें। एक बार नैमिषारण्य क्षेत्र में अट्ठासी हजार ऋषि एकत्र होकर श्रीमद् भागवत की लीलाओं का गुणगान कर रहे थे। तभी सूत जी वहां आ पहुँचे। वे उन शौनक आदि ऋषियों से बोले, हे ऋषियों, पुरुषोत्तम भगवान श्री विष्णु को एकादशी का व्रत सबसे प्रिय है। वे इस व्रत को करने वाले व्यक्ति पर प्रसन्न होकर उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। ऋषियों ने पूछा, आप कृपा करके हमें एकादशी के व्रत के विषय में बताइए। श्री सूत जी बोले, हे ऋषिवर, मैं आप लोगों के सम्मुख वह कथा सुनाता हूँ जो योगीराज श्री कृष्ण ने स्वयं अपने मुख से पांडुपुत्र अर्जुन से कही थी। एक दिन अर्जुन ने श्री कृष्ण से पूछा, हे सखे, प्राणी संसार में ज्ञान व अज्ञान के वशीभूत होकर अनेक पाप करते हैं, अतः कोई ऐसा उपाय बता जिससे प्राणी के वह पाप नष्ट हो जाए। श्री कृष्ण बोले, हे पार्थ, पापी के सारे पापों का नष्ट करने की क्षमता भगवान श्री हरि का स्मरण करने में है, लेकिन प्राणी उनके श्री चरणों में भक्तिपूर्वक चित्त नहीं लगा पाता है। अतः प्राणी को भगवान की एकादशी का व्रत करना चाहिए। शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की एकादशी में कोई भेद नहीं करना चाहिए। दोनों एकादशियों के व्रत करने चाहिए। एकादशी का व्रत करने से जीव के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, उनकी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और वह वैकुंठ धाम को जाता है। एकादशी भगवान श्री हरि की आदि शक्ति है, तुम इसकी पुरातन कथा सुनो। सतयुग में मुर नामक एक भयानक दैत्य था। उसने इंद्र को जीत लिया। तब इंद्र ने भगवान शंकर से प्रार्थना की कि हे प्रभु, हम सब देवता मुर नामक दैत्य के अत्याचारों से पीड़ित होकर मृत्यु लोक में बहुत ही दुखी जीवन जी रहे हैं। आप इस दुख से छुटकारा पाने का कोई उपाय बताइए। तब शंकर जी ने कहा, देवराज, आप भगवान विष्णु के पास जाइए, वही आपकी मदद कर सकते हैं। इंद्र अन्य देवताओं के साथ क्षीर सागर में जा पहुंचे, जहां पर भगवान विष्णु शेष शैया पर शयन कर रहे थे। भगवान को सोते हुए देखकर इंद्र ने उनकी स्तुति की। हे देवताओं, हे देवों के देव, आपको नमस्कार है। हे दैन दैत्य संहारक मधुसूदन, आप हमारी रक्षा करें। दैत्यों से भयभीत होकर हम सभी देव आपकी शरण में आए हैं। आप संसार के कारक और कर्ता हैं। आप ही जगत की उत्पत्ति, पालन और संहार करने वाले हैं। आप ही सारे संसार का उपकार करते हो। सूर्य, चंद्र, अग्नि, हव, मंत्र, तंत्र, यजमान, यज्ञ, कर्म कर्ता, भोक्ता आप ही हो। आप सर्वव्यापी हो। आप शरणागत की रक्षा करने वाले हो। आप हमारी रक्षा कीजिए। इंद्र की यह करुण कथा सुनकर भगवान विष्णु बोले, हे देवराज, ये कौन सा दैत्य जिस, जिसने तुम्हें जीत लिया?
तब इंद्र जी बोले, हे भगवान, प्राचीन काल में नाड़ी जंग नामक दैत्य था, उसका पुत्र ही दैत्यमुर है, उसकी राजधानी चंद्रावती है। दैत्यमुर ने अपने सारे बल से संसार को, अपने बल से सारे संसार को जीत लिया, देवताओं को देवलोक से निकाल दिया है। आप उसे मारकर हम लोगों की रक्षा कीजिए। इंद्र के वचन सुनकर भगवान विष्णु बोले, हे देवराज, मैं तुम्हारे शत्रु का संहार करूँगा, तुम लोग चंद्रावती नगरी पहुंचो। ऐसा कहकर भगवान विष्णु उन देवताओं के पीछे चंद्रावती नगरी जा पहुँचे। वहां पर मुर अनेक दैत्यों के साथ युद्ध भूमि में गरज रहा था। युद्ध प्रारंभ होने पर असंख्य दानव विविध अस्त्रों शस्त्रों को धारण कर देवताओं से युद्ध करने लगे। भगवान विष्णु ने सुदर्शन चक्र से उनके शास्त्रों को काट डाला। इस युद्ध में अनेकों दानव मारे गए। दैत्यराज मुर भगवान विष्णु के साथ युद्ध करता रहा। मुर को मारने के लिए भगवान विष्णु जिस भी शस्त्र का प्रयोग करते हुए उसके तेज से नष्ट होकर उस पर फूलों के समान गिरने लगता। जब विष्णु भगवान किसी भी शस्त्र उनको न मार पाए तो उससे मल्ल युद्ध करने लगे। हजार वर्ष तक मल्ल युद्ध होता रहा, फिर भी भगवान विष्णु उस दैत्य को जीत नहीं सके। अंत में भगवान विष्णु विश्राम की इच्छा से बद्री आश्रम गए। वहां पर अड़तालीस कोस लंबी एक द्वार वाली हेमवती गुफा में शयन करने के लिए घुसे। यह देख कर दैत्य भी उनके पीछे गुफा में चला गया और सोरा सोचा ये तो सो रहे, इन्हें मार डालूंगा और अपने शत्रु को मारकर मैं निष्कंटक राज करूंगा। किंतु उसी समय भगवान श्री हरि के शरीर से एक अति सुंदरी कन्या दिव्य शस्त्र धारण किए उत्पन्न हुई और वह उस मोर दैत्य से युद्ध करने लगी। मुर भी उससे युद्ध करने लगा। कुछ ही समय में उस कन्या ने मुर दैत्य के सारे अस्त्र शस्त्र काट डाले, उसका रथ तोड़ डाला। अब मुर नामक दैत्य उस कन्या को मारने डाला तो उस कन्या ने उसका सिर काट डाला। इस प्रकार यमलोक चले जाने पर उसके बच्चे साथी भयभीत होकर पैताल लोक भाग गए। अब दैत्यों ने सोचा, हमारा तो राजा मारा मारा गया। जब भगवान विष्णु तो उठे तो अपने सामने मरे हुए असुर को देखकर बोले, इस दुष्टात्मा दैत्य को किसने मारा, जिसने गंधर्व, इंद्र, मरुदगण आदि सब देवता जीत लिए, नाग और लोकपालों को जिसने खेल में जीत लिया, जिससे हार कर मैं भी डर कर गुफा में सो गया, तो किसने मेरी रक्षा की है? वह कन्या बोली, प्रभु मैं आपके ही अंश से उत्पन्न हुई है। आपको सोया देखकर यह दैत्य आपको मारने आया था, इसलिए मैंने इसको मार डाला। तीनों लोगों की रक्षा करने के लिए इस भयानक राक्षस को मैंने मारा था। प्रभु आपको आश्चर्य क्यों हो रहा है, सो कहिए। भगवान विष्णु बोले, हे अनगे, इस दैत्य को मारने से मैं तुम पर प्रसन्न हूँ। तुमने इसे मारकर देवताओं को निश्चिंत कर दिया। तुम जो चाहो वरदान मांग लो, मैं तुम्हें वरदान दूंगा। ऐसा वरदान दूंगा जो देवताओं को भी दुर्लभ है। कन्या बोली, हे भगवान, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं और मुझे वर देना चाहते हैं तो मुझे ये वर दीजिए कि आज के दिन जो कोई उपवास करे तो उस व्रती को उसके पापों से तारने में मैं समर्थ हो जाऊं। इस उपवास के पुण्य का आधा पुण्य रात्रि में भोजन करने वालों को, उसका भी आधा पुण्य सायंकाल भोजन करने वालों को और उसका भी आधा पुण्य दिन में एक बार भोजन करने वालों को प्राप्त हो।
जो जितेंद्रिय होकर आज के दिन भक्ति पूर्वक उपवास करे सो आपके धाम वैकुंठ को जाए और सैकड़ों कल्प तक आपके वैकुंठ में सुख भोगे। जो व्यक्ति व्यक्ति आज के दिन उपवास करे या सायंकालीन भोजन करे उसे मोक्ष मिले। भगवान विष्णु बोले, तथास्तु, मेरी परम शक्ति तुम एकादशी तिथि को उत्पन्न हुई हो, इस कारण तुम्हारा नाम भी एकादशी होगा। एकादशी को उपवास करने वाले व्यक्ति के सारे पाप नष्ट होकर के मैं उसे अच्छे स्वर्ग दूँगा। तृतीया, अष्टमी, नवमी, एकादशी, चतुर्दशी, ये तिथियाँ मुझे विशेष प्रिय हैं। इसमें एकादशी मुझे अति प्रिय है। इससे ये वर देकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। एकादशी भी वर पाकर परम संतुष्ट और हर्षित हुई। एकादशी व्रत का बहुत महात्म्य है। अब इसका महात्म्य सुनिए। एकादशी व्रत को नियमानुसार करने वाले मनुष्य के पास अनंत धन प्राप्त होता है। व्रती मनुष्य को महान पुण्य की प्राप्त होती है। और निर्जला व्रत करने वाले का आधा फल एक समय भोजन करने वाले को मिलता है। एकादशी व्रत करने पर यज्ञ, दान, तप के फल मिलते हैं। अब हम सुनाएँगे भाद्र शुक्ल पक्ष की परिवर्तना, परिवर्तन एकादशी, जो कि भादो शुक्ल पक्ष में रही जाती है। और इस तिथि का नाम है एकादशी का बामन परिवर्तनी एकादशी। भाद्रपद शुक्ल एकादशी को बामन एकादशी कहते हैं। ये माना जाता है कि इसी एकादशी को राजा बलि के समक्ष भगवान विष्णु ने बामन अवतार में बामन अंगुल का शरीर धारण कर तीन पग पृथ्वी का दान मांगा था। इस दिन उसी रूप में पूजा की जाती है। इस व्रत को करने से नीच से भी नीच महापापियों का उद्धार हो जाता है। यदि संभव हो तो व्रती को पूरे मनु दिन पूजन आदि में ही समय व्यतीत करना चाहिए और किसी के समक्ष नहीं जाना चाहिए। यदि कोई साधु संत दरवाजे पर आए तो उसे यथाशक्ति दान दे, उससे बहस ना करे और ना ही मूँगा मांगा दान देने की स्वीकृति दे। इस दिन इस दिन ककड़ी का अल्पाहार लें तथा सब साधारण साधारण वातावरण में ही समय व्यतीत करें। यह है एक भाद्र शुक्ल पक्ष की परिवर्तनी एकादशी। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो, वामन भगवान की जय हो।